टीवी का कॉमडी शो देकपिल शर्मा शो इन दिनों काफी सुर्खियों में बना हुआ है किछले कुछ दिनों से इस शो में सुनील ग्रोगर की वापसी को लेकर चर्चा हो रही थी लेकिन खुद सुनील ने बीते दिनों ऐसी खबरों पर अपना स्टेटमिन दे कर ये साफ कर दिया कि शो में फिलाल उनकी वापसी नहीं होने वाली है वहीं आपको पताते चलें कि इस बार शो में आने वाले एपिसोड में काफी कुछ खास होने वाला है दरसल इस बार शो में आम आद्वी पार्टी के पुर्व नेता, कुमार विश्वास, बॉलिवोर डैक्टर मनोज बाचपई और पंकर त्रिपार्टी नजर आएंगे इस बाप की जानकारी खुद सोनी टीवी ने क्रोमुष शेयर करके दी है सामने आइस प्रोमो में पंकर ट्रिपार्टी ने जो किस्ता सुनाया वो आपको हसाने के साथ साथ इमोशनल भी कर देगा बता दें कि मनोज बाचपई ने बताया कि पंकर ट्रिपार्टी ने एक बार होटल से उनकी चपल चुरा ली थी इस पर पंकच ने बताया कि मनोज बाचपई एक वक्त पर उस होटल में ठहरे थे जहां पंकच ट्रिपाठी बतौर किचन सुप्रवाइजर काम करते थे उनके बॉलिवुट से लगाफ के बारे में वहां के स्टाफ जानते थे तो पंकच के कहने पर मनोज बाचपई के कमरे में सर्विस के लिए उनको ही भेजा गया वहां उनकी मुलाकात मनोज बाचपई से हुई बाद में जब मनोज बहां गये तो वो अपनी चपल भी भूल गये जिसे पंकर त्रिपाठी ने आशिरवाद समझ कर अपने पास रख लिया इस बात को बताते हुएं वो काफी एमोशनल हो गए वैसे कहना गलत नहीं होगा कि मनोज बाचपई को वो चपल आज पंकर त्रिपाठी के लिए काम कर गई क्यूंकि आज के समय में पंकर इंडस्ट्री के पॉप्लर अक्टर्स में से एक है उन्होंने गैंग ओफ वसेपूर इस तरी जैसी कहीं फिल्मों से लोगों के दिलों में अपनी चगा बनाई है वहीं उनके अपकमिंग प्रोजेक्ट्स की बात करें तो वो जल्द ही गुंजन सेक्सेना की बायोपिक में नजर आएंगे इस फिल्म में वो जानवी कपूर के पिता के रोल में दिखाई देंगे और ये फिल्म अगले साल 13 मार्च को रिलीज होगी अपकर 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 अंगेया है झाल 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 झाल